चीन को बहुत अधिक मात्रा में चावल नहीं भेजे गए हैं। स्पेशल केस होने की वजह से हमने कम मात्रा में चावल भेजा है। जैसा कि आप जानते हैं, दुर्गम पहाड़ी इलाका होने की वजह से एक मुश्किल मार्ग है, यहां कोई भी काम आसान नहीं है। आगे सुनिए, लेकिन चीन की जरूरत को देखते हुए हमने थोड़ी मात, बहुत मात्रा में चावल देने पर सहमत हुए हैं। यह चावल चीन की सेना के लिए बहुत जरूरी है और हम उन्हें जिंदा रखने में मदद कर रहे हैं, यद्यपि हम उन्हें तिब्बत के बाहर भी देखना चाहते हैं। चीन की सेना भूखों मरने की स्थिति में थी, तब इन महोदय ने जानते कितने चावल पहुंचाए थे, जिसको थोड़ा बहुत करे साढ़े तीन हजार टन।
हिंदी चीनी भाई भाईचे नारे लगावणारे भारताचे पहिले पंतप्रधान पंडित जवाहरलाल नेहरू यांच्याबद्दल एक धक्कादायक माहिती समोर आली आहे. यात त्यांचं चीनी प्रेम पुन्हा एकदा उफाळून आल्याचं दिसतंय. नेहरूंनी डोकलाम युद्धादरम्यान चिनी सैनिकांना धान्य पुरवल्याचा थेट आरोप भाजपचे राष्ट्रीय प्रवक्ते Sudhanshu Trivedi यांनी पुराव्यासहित केलाय. यातूनच त्यांनी एलएसीच्या मुद्द्यावरून टीका करणाऱ्या राहुल गांधी आणि काँग्रेसच्या नेत्यांना एक प्रकारे आरसाच दाखवल्याचं दिसतंय.
श्री राहुल गांधी जी के परिवार ने डोकलाम युद्ध के समय चीन के राजदूत के साथ खाना ही नहीं खाया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने समय में चीन की फौज को खाना और रसद भी पहुंचाया था। और यह मैं कोट कर रहा हूं, selected works of Jawaharlal Nehru series 2 volume 18, उसमें नेहरू जी की 21 जून 1952 दिल्ली प्रेस क्लब में हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र है। एंड I quote, पत्रकार का नेहरू जी से सवाल है कि पंडित जी क्या भारत ने चीन को चावल की सप्लाई की है? नेहरू जी का उत्तर है, चीन को बहुत अधिक मात्रा में चावल नहीं भेजे गए हैं। स्पेशल केस होने की वजह से हमने कम मात्रा में चावल भेजा है। जैसा कि आप जानते हैं, दुर्गम पहाड़ी इलाका होने की वजह से एक मुश्किल मार्ग है, यहां कोई भी काम आसान नहीं है। आगे सुनिए, लेकिन चीन की जरूरत को देखते हुए हमने थोड़ी मात, बहुत मात्रा में चावल देने पर सहमत हुए हैं। यह चावल चीन की सेना के लिए बहुत जरूरी है और हम उन्हें जिंदा रखने में मदद कर रहे हैं, यद्यपि हम उन्हें तिब्बत के बाहर भी देखना चाहते हैं। Again I am quoting selected works of Jawaharlal Nehru series 2 volume 18। चीन की सेना जब तिब्बत में अत्याचार कर रही थी उस समय, और इसकी मैं बैकग्राउंड भी आपको बता देना चाहता हूं, उस समय जो चीन का नियरेस्ट शहर था, उस जमाने में आज की तरह तिब्बत में जाल नहीं था सड़कों का, चेंगडू से लगभग 2200 किलोमीटर दूर की दूरी थी लासा की, और भारत के तवांग से 240 किलोमीटर। भारत की तरफ से सड़कों की भी स्थिति अच्छी थी क्योंकि शताब्दियों से व्यापार होता रहा था, वहां रसद पहुंचाना संभव था। चीन की सेना भूखों मरने की स्थिति में थी, तब इन महोदय ने जानते कितने चावल पहुंचाए थे, जिसको थोड़ा बहुत करे साढ़े तीन हजार टन।
साढ़े तीन हज़ार टन चावल भेज के और बकौल जवाहरलाल नेहरू वो कह रहे हैं कि उनको ज़िंदा रखने में मदद करना चाहते थे। इसलिए राहुल गांधी जी, जब आप बोलने की कोशिश करते हैं तो याद रखिए, और मैं देश की युवा पीढ़ी को पुनः याद दिलाना चाहता हूँ, आज भी भारत चीन की सीमा के ऊपर जो हमारा पैरामिलिट्री फोर्स है उसका क्या नाम है? Indo Tibetan border police, Bharat Tibet सीमा पुलिस। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा पड़ोसी चीन नहीं था, पड़ोसी तिब्बत था, इसलिए आज भी उस बॉर्डर फोर्स का नाम है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। तो मान्यवर, मैं सिर्फ बताना चाहता हूं कि ये उस जमाने में हिंदी चीनी भाई भाई का प्यार था और आज जो है वो इकरार है।